दोस्तो सैनेक किस्कुल में नई भरती की नोटिफिकेशन आई हुई है और इसके लिए आविदन पर किरिया भी सुरू हो चुकी है आपको बता दे यह जो भरती होगी दो अलग लग पदों के लिए है पहला पद आपको UDC यानि कलर का होगा दूसरा नर्सिंग का यहाँ पर और साथी कैसे आविदन कर सकते वो कम्प्लीट जनकारी देंगे इसलिए आप इस वीडियो को अंतक दिखे ताकि पूरी जनकारी समझ में आपाए वीडियो को अभी तक लाइक ने किया है तो लाइक जरूर कर दे साथी चैनल को सुस्क्राइब करे ताकि आने वाले वीडि इस एंड नर्सिंग सिश्टर का आप इस पर किलिक करके इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं और वेकेंसी वाले डिटेल में आपको सारी जनकारी दी गई है सारी जनकारी हमारे ओफिसल वेपसाइट ऑनलाइन अपडेट स्टीम डॉट इन पर भी उपलप्त की गई है और जो भी इक्षुक मिदबार है जिनका उम्रह 18 वर्स है या उससे अधीक है और 50 वर्स के बीच में है तो आप आवेधन परकिरिया को पूरा कर सकते हैं आवेधन करने के जो अंतिमती थी है 21 तारिक तक रखी गई है 21 तारिक तक ही आपको आवेधन करनी होगी अप्लिकेशन फी भी आप से ली जा रही है अप्लिकेशन फी जेनरल OBC अधर कास्ट से अगरा है तो 500 लगेगा SCST वालों के लिए 400 रुपया लगेगा पोस्ट के बारे में हम बात करें तो यहां पर अपर डिवीजन कलर्ग यानि UDC का पोस्ट है जो कि कलर का है एक सीठ है और साथ ही नर्सिंग का इसमें सीठे एक ही रखा गया तो इसके लिए आप आवेधन कर सकते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में हम बात करें और सेलरी के बारे में बात करें तो सारी जनकारे बताईगी कि आप अगर कलर के लिए आवेधन करते हैं तो आपको 27 रुपया मिले इसके लिए qualification देखिए अगर आप color के लिए आवेदन करते हैं तो इसमें graduation आपको होना चाहिए किसी भी अगर अपने subject से किया है और दो सालों का आपका experience होना चाहिए किसी office में अगर आपने काम किया या government office हो या commercial organization है उसमें अगर आपने काम किया है तो इसमें आपको मौका म मिल सकता है English का भी knowledge होनी चाहिए और साथी computer का knowledge जिसमें आपका MS Word हो गया Excel हो गया PowerPoint की knowledge होनी चाहिए और typing का भी आपके पास knowledge होनी चाहिए English में बताया है और Hindi में 35 हैं और English में चालेस रखा गया है नर्सिंग के लिए बताये कि नर्सिंग में diploma डिग्री होनी चाहिए और season me आप gonna अब आपने सारी जनकारी हम आपको बताते हैं तो इसके लिए notification को आप चाहिए तो यहाँ पर किलिक करेंगे तो आपके साहरे notification डाउनलोड होकर आ जाएगा जिसमें भी आपको सारी जनकारी बताईगे भरती से जूरी जो अभी हमने आपको बताया अब इसके लिए आवेदन देखिए बताया गया कि आवेदन offline माध्यम से हो रही है तो आवेदन यहाँ पर आपको speech post के माध्यम से करना है और यह जो address बताया गया कि सैनेक स्कुल गोपाल गंज पोस्ट हत्वा डिष्टिक गोपाल गंज पिन कोड यह बताया गया इस address पर आपको अपना जो लिफाफा है वो भेजना होगा लिफाफा में क्या-क्या इसमें करना है उसकी जनकारी बताईगी कि जो मेंसन करना है क्या परसेंटेज आपका है मैटिक में वह भी आपको बतानी है और उसमें आपका पासपोर्ट साइज फोटो है बायो डाटा है उसके अलावे आपके मॉवाइल नंबर इमेल आइडी जैसे जो जनकारी है वो यह 500 का यह डीडी बनेगा और अगर आप SSTK है तो 400 का आपको डीडी बनेगा डीडी जो बनेगा यहाँ पर बताया गया कि फिवर आफ फ्रिंस्पल सैनिक इसकूल गोपाल गंज के नाम से यह बनेगा आप किसी भी जो बैंक है एस्टेट बैंक में जाकर इसको बनवा सकते ह फॉर्म को कैसे भरना है तो इसकी जनकारी आपको मिल जाएगी जैसे यहाँ पर फॉर्म जब आप डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने यह फॉर्म खुलेगा अगर इस पर करके अगर आप पातरता को रखते हैं तो इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें एक प उसके अलावे candidate का जो नाम होगा आपको लिखना है capital later में होगा father का नाम या कोई महिला आवेदन करती है तो अपने husband का नाम लिखेंगे तो यहाँ पर आपको टीक लगानी पड़ेगी अगर आप यहाँ पर बता जार कि ex-serviceman है तो उसकी जनकारी बताएंगे अगर नहीं है तो blank छोड़ेंगे अगर है तो कब आपने joining किया कब retired किया उसकी जनकारी आपको देनी है जो हमने आपको बताया कि payment आपको करना होगा तो payment आपको यहाँ पर बताया गया कि demand drop याँ ड DD जो आप बनाएंगे तो DD number आपको यहाँ पर mention करना है date mention करना किस bank से आपने बनाया किस branch से बनाया बरांज का quote क्या है और कितना amount का बनाया उसकी जनकारी आपको यहाँ पर डालनी होगी साथी candidate का जो address होगा वो address डालना है जैसे उनका नाम father या husband का नाम उनका फूल address है व और सारी जनकारी को आपको speech post जो करना है form के साथ जो हमने आपको बताया कि speech post में आपका जूभी qualification होगी वो जितने भी document होगे उनका जिरॉक्स आपको लगानी है और जिरॉक्स पर आपका signature होनी चाहिए नीचे में आप signature लगाएंगे और एक सी ध्यान रखेंगे notification में clear बत selection करना चाहिए तो उसमें आपकी जो document है selection later हो admit card हो उधर से return आ सके तो उस लिफापा में आपको दो लिफापा लेना है एक लिफापा आपको खाले उसमें डालना है और एक लिफापा आपको भरकर जो इनका address है हमने address आपको बताया कि यह इनका address है इस address पर आपको इसको भ को आप apply कर सकते हैं तो हमने almost सभी जनकारी को आपको बताया फिर भी अगर किसी भी परकर के समस्या है इसको लेकर तो आप इनके जो notification है उसको एक बार read out करे ताके सारी confusion आपका दूर हो पाए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद